और पहले जब ये अटल सेतु नहीं था तब कितनी लंबी यात्रा तय करनी पड़ती थी, ट्रैफिक जाम से होकर गुजरना पड़ता था, काफी समय लगता था, ईंधन की खपत काफी ज्यादा होती थी।
और ये देखिए, ये Maharashtra से ये तस्वीरें आ रही हैं जहां पर अटल सेतु का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं। मुंबई में अटल सेतु का उद्घाटन हो रहा है। मुंबई और नवी मुंबई को जोड़ने वाला ये अटल सेतु अपने आप में बहुत ही अलग है, ऐतिहासिक है।
अब उन सब चीजों से मुक्ति इसके जरिए मिल जाएगी।
इसकी लंबाई रिकॉर्ड लंबाई है।
बहुत ही महत्वपूर्ण अटल सेतु देश का सबसे लंबा समुद्री पुल।
एक समुद्र के ऊपर इस सेतु का निर्माण हुआ। मुंबई और नवी मुंबई के बीच की दूरी को कम कर देने वाला ये पुल है, यानी कि मुंबई को और भी ज्यादा रफ्तार देने वाला ये पुल जो आज उद्घाटन हो रहा है इसका।
आप देख सकते हैं इस मौके पर मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, राज्यपाल सभी लोग वहां पर मौजूद हैं और प्रधानमंत्री ने इसके जरिए इस अटल सेतु का उद्घाटन किया।
अटल सेतु नाम है इस पुल का, जो मुंबई और नवी मुंबई को जोड़ेगा। और अब ये जो दूरी है घंटों की थी, जिसे सिर्फ 20 मिनट में लोग पूरा कर सकेंगे।
हम आपको बता दें ये जो अटल सेतु है इसका शिलान्यास भी प्रधानमंत्री ने ही किया।
खूबसूरत डिजाइन भी है, बहुत ही खूबसूरत इसका लुक भी देखने को मिल रहा है।
साल 2016 प्रधानमंत्री ने इसका शिलान्यास किया और प्रधानमंत्री प्रायः कई बार ये बात कहते हैं, जिन परियोजनाओं का मैं शिलान्यास करता हूं प्रयास रहता है कि उसका उद्घाटन भी करूं।
समुद्र के ऊपर से रफ्तार के साथ मुंबई से नवी मुंबई और नवी मुंबई से मुंबई पहुंच सकेंगे लोग। जाहिर सी बात है, इस पुल से गुजरना एक अच्छा अनुभव भी होगा।
तो ये एक और कड़ी जुड़ गई इस बात में कि इस अटल सेतु का उन्होंने शिलान्यास भी किया था और आज उस अटल सेतु का उद्घाटन भी किया।
रफ्तार के साथ ही खूबसूरत नजारा भी आप देख सकते हैं। तो मुंबई में अटल सेतु का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं। उनके साथ Maharashtra के मुख्यमंत्री भी मौजूद हैं, जिन्हें आप देख पा रहे हैं।
और ये वही अटल सेतु है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Maharashtra के दौरे के दौरान आज उद्घाटन किया है।
और साथ ही अटल सेतु में के बारे में और भी जानकारियां प्रधानमंत्री इस वक्त अधिकारियों से लेते हुए।
ईज ऑफ मोबिलिटी यानी कि यात्रा में सुविधा, और जो इसकी खासियत है, विशेषताएं कि 21.8 किलोमीटर।
दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, एक तस्वीर जिसमें प्रधानमंत्री जानकारी लेते हुए पुल के बारे में और दूसरी तस्वीर आप पुल की तस्वीर देखिए। दिन का वक्त हो या रात का वक्त हो, बहुत ही खूबसूरत ये पुल नजर आ रहा है। अटल सेतु उसको नाम दिया गया है, जिसका उद्घाटन, कार की स्पीड यहाँ 100 किलोमीटर प्रति घंटा रहेगी। वहीं रोज सत्तर हजार गाड़ियां यहाँ से गुजरेंगी, यह अनुमान है। हर साल एक करोड़ लीटर ईंधन की बचत होगी इस पुल के निर्माण के बाद, क्योंकि मुंबई और नवी मुंबई के बीच आबादी बहुत बड़ी आबादी है जो रोजाना ट्रैवल करती है और ये आबादी, ये गाड़ियां जो ट्रैवल करती हैं उन्हें अब कम दूरी तय करनी पड़ेगी, तो इस हिसाब से फ्यूल की भी बचत होगी। हर साल माना यह जा रहा है कि एक करोड़ लीटर ईंधन की बचत होगी। भारत का सबसे लंबा ब्रिज है अटल सेतु, दुनिया का दसवां सबसे लंबा पुल है ये और बहुत ही खूबसूरत है। दो घंटे का सफर अब सिर्फ 20 मिनट में पूरा हो जाएगा, ये दावा किया जा रहा है। जो मैक्सिमम लिमिट है स्पीड की वो 100 किलोमीटर प्रति घंटा है।